चर्चित सिंग्जिंग रियालिटी सो द भोईस अप नेपाल सीजन दोई को लाइब राउन मा इतिखिर उतक्रिष्टा बार प्रत्योगी हरुले प्रतिस परदागोरी रही काशन। उतक्रिष्टा बार को प्रस्तोती संगय भोटिंग राउन पनी खुली सकी कुशा। एस वीडियोफ सीरिज को दोस्ट भाग मा लाइब राउन को दोस्ट एपिसोड मा कसले कस्तो गाये तेसको बारे मा चर्चा गर देशा। भाईशप नेपाल का अन्ने एपिसोड हरु बारी चान्ना हमरु चैनल का थब भीडियो हरु हेर न सकनु हुने सा। लाइब राउन को दोस्ट एपिसोड मा बरिष्ट गायेक प्रेमदोज प्रधानले बहुचर चित गीत घुमती मा नजा हुआई बोलको गीत गायेरा कारिक्रम को दोई लोग घारी का थिए। अनि कोच राजु को टिम मा चिन, दोस्रो प्रस्ट तिमा जापा का विकास लिम्बुले अलिकती नजर तिम्र बोलको गीत गाये। अनि कोच राजु को टिमा चिन, दोस्रो प्रस्ट तिमा कोटी सर्का सनिस ट्रेस टले माया संसार बोलको गीत गाये। भाईस क्लोबल मा समेथ परिकास सनिस को प्रस्ट ति निकई राम्र हुदै करदा पनी उनले बीच मा गीत को केह सब्द बिर्चिये। तर दर्सक माज पपुलर भाईका उनको प्रस्ट ति भने फितलो भाईना। कोच हरुले उनलाई स्वास्ते समस्या को बाबजुत पनी प्रस्ट ति राम्र दिये को भन्दै तारिफ करे। दर्सक हरुले निकई साथ दिये उनको भोटिंग कोड सुनना नव हो। उनिक कोच राजु को टिमा सान। पाचों प्रस्ट ति माँ दारचली घरभाई हाल पोकरामा चर्चित बन शफल रजनी रीदम रायले मप्यार बेचीत दिन शो बोल को गित गाईन। उनको प्रस्ट तिलाई कोच हरुले समेत निकई तारिफ करे। उनको दमदार प्रस्तुति का कारण उनी दोस्रो एपिसोड को पर्फमर अफ़ दडेस समेथ हुना सफल भाई की सिन, उनको भोटिंग कोड सुना साथ हो, उनी कोच दीप को टिमा सिन, लाइब राउन को दोस्रो एपिसोड को अंतिन प्रस्तुतिमा डिली बजार का संजय मह कोच अस्ताले उनको प्रस्तुतिलाई स्टैंडिंग अवेशन समेथ दीन, उनको भोटिंग कोच दीप को टिमा सन, एशरी लाइब राउन को दोस्रो एपिसोड मा गीता सर्मा विकास लिम्बू, अंजु राना मगर सनी स्ट्रेस्टा रजन नी रिदम राईर संजय महतले प्रस्तुति दिये का थिये आदर्निय दर्शक बिन्त इप्रतियोगी हर्मद्दे तपाइलाई कोच को प्रस्तुति मन परेओ को बल्ला भाईस अपने पाल सीजन दोई को भेशेता क्रिपया कमेंट करना होज इसते वीडियो हर को लागी हमरो चैनल लाइस सस्क्राइब करना होज